Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. Class six की हिस्ट्री का ये है चैप्टर नंबर वन एंड इस चैप्टर में अभी हम बात करेंगे UnderstandingDiversity के बारे में। तो हम यहाँ पर ना diversity के कॉन्टेक्स्ट को समझेंगे। Diversity का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है विविधता, जिसे हम ये कह सकते हैं डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, या ये कह लो एक दूसरे से अलग। तो ये जो कॉन्टेक्स्ट है ना, एक दूसरे से अलग, इसको हम किस चीज के लिए यूज कर रहे हैं वो चीज हम यहां जानेंगे। Look around you in your classroom, do you see anyone who looks exactly like you do? तो एनसीईआरटी में सबसे पहले आपसे ये क्वेश्चन पूछा है कि आप अपनी क्लासरूम में चारों तरफ देखो और ये बताओ कि क्या आपके जैसा दिखने वाला एग्जैक्टली कोई बच्चा है? तो आपका आंसर आएगा नो। इनफैक्ट आप ये भी कहोगे कि मेरे जैसा ही नहीं बल्कि कोई भी एक दूसरे जैसा नहीं दिखता क्लासरूम में। ना तो सबका सेम बिहेवियर है, ना सबका सेम अपीयरेंस है, ना सबका एक जैसा एक्ट है, ना सबका एक जैसा नेचर है, सब अलग है, है ना। So in the same way इस चैप्टर में भी हम वही जानेंगे that we people are different from each other in many ways, कि हम सब एक दूसरे से अलग हैं बहुत सारे तरीकों में। हम सब एक दूस-, दूसरे से अलग तो दिखते ही हैं, इसके अलावा हमारा regional, cultural and religious background भी डिफरेंट है। रीजनल बैकग्राउंड का मतलब एरिया से हो गया, कल्चरल बैकग्राउंड का मतलब आपके कस्टम, आपके रीति रिवाज, आपका खान पान, आपका रहन सहन हो गया। रिलीजियस बैकग्राउंड का मतलब आपका धर्म हो गया, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ठीक है। So these differences enrich our lives. अब ये जो डिफरेंसेस है रीजनल, कल्चरल, रिलीजियस बैकग्राउंड से जो डिफरेंसेस हम देख रहे हैं, इन डिफरेंसेस से क्या होता है कि हमारी लाइफ में एनरिचमेंट आती है। अब एनरिचमेंट कैसे आती है? देखो, हम एक दूसरे के कल्चर को जानते हैं, एक दूसरे के रिलीजन को जानते हैं, राइट। इससे क्या होता है, हमारी जिंदगी में एक रंग भर जाता है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट पैराग्राफ देखें। All these different people who come from all kinds of background. अब हम यहाँ पर जिन डिफरेंट लोगों की बात करें कि हम एक दूसरे से अलग हैं रिलीजियस एंड कल्चरल बैकग्राउंड से, इससे होता यह है कि हमारा जो भारत है ना, ये और ज़्यादा खूबसूरत बनता है। हमारे भारत में diversity है, हमारे भारत में diversity तो है ही, इसके अलावा एनरिचमेंट भी है, इसके अलावा इससे हमारा भारत और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनता है, ठीक है। अब हम ये जानेंगे what does diversity add to our lives, कि diversity हमारी ज़िंदगी में क्या कुछ ऐड करता है, वो चीज़ हम जानेंगे। How did India become like this, इसके अलावा हम ये जानेंगे कि इंडिया में इतनी diversity कैसे आई। नेक्स्ट क्वेश्चन है are all kinds of differences as a part of diversity, कि क्या हर तरीके का डिफरेंस diversity का पार्ट है या diversity कुछ अलग चीज है।
Can diversity also be a part of unity? क्या diversity यूनिटी का ही पार्ट है? इन सारे तमाम क्वेश्चंस के आंसर हम इसी चैप्टर में देखेंगे। अब यहाँ पर देखो तीन ड्राइंग्स बना रखी हैं, तीनों ड्राइंग एक दूसरे से मैच नहीं करती ना, बस इसको ध्यान में रखो क्योंकि इसी से रिलेटेड आगे वाला टॉपिक है। तो तीन बच्चों ने अलग-अलग जो है ये, अ, ड्राइंग बनाई है। तो अब एनसीईआरटी आपको भी कह रहा है कि अब आप भी एक काम करो, इस बॉक्स में आप भी एक ड्राइंग बनाओ और आप कंपेयर करो। जब आप कंपेयर करोगे तो आपकी ड्राइंग इन तीनों ऊपर वाली ड्राइंग से बिल्कुल अलग होगी, आपकी ड्राइंग अलग होगी इन तीनों से, बिल्कुल अलग होगी, है ना। सो, जिस तरीके से आपकी ड्राइंग एक दूसरे से अलग है, आपका अपना ड्राइंग का स्टाइल बड़ा ही यूनिक है, सो उसी तरीके से हम सब लोग एक दूसरे से अलग हैं, हम सब एक जैसे नहीं दिखते। इसके अलावा हम अलग भाषा बोलते हैं, हमारा अलग कल्चरल बैकग्राउंड है, हमारे अलग रिलीजियस रिचुअल्स हैं, ठीक है। सो जिस तरीके से हम एक दूसरे से अलग नहीं दिखते, हमारा एक दूसरे से बिहेवियर मैच नहीं करता, इनफैक्ट हमारी राइटिंग मैच नहीं करती, हमारी ड्राइंग मैच नहीं करती, so in the same way हमारे एक दूसरे से लैंग्वेज अलग है, रिलीजियस बैकग्राउंड अलग है, कल्चरल बैकग्राउंड भी अलग है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब यहाँ पर एक बॉक्स दिया है और आपकी क्लास में जितने भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों को कहो कि इसमें आंसर लिखें। तो पहला क्वेश्चन है, when I go out I like wearing, जब मैं बाहर जाता हूं मुझे क्या पहनना पसंद है, तो आप अपना आंसर लिखो यहाँ पर। नेक्स्ट है at home I speak in, कि मैं कौन सी भाषा में बात करता हूं जब मैं घर होता हूं। नेक्स्ट है माई फेवरेट स्पोर्ट इज, मेरा सबसे पसंदीदा खेल कौन सा है। नेक्स्ट है I like reading books about, कि मुझे बुक्स पढ़ना तो पसंद है बट कौन सी बुक्स पढ़ना पसंद है, थ्रिलर पसंद है या हॉरर पसंद है या फिक्शनल पसंद है या नॉन फिक्शनल बुक्स पढ़ना पसंद है। तो अब सभी बच्चे जब इसमें आंसर फिल इन कर देंगे, then ask your teacher to help you check. अब अपने टीचर से हेल्प मांगो और टीचर को बोलो कि मैम सभी के आंसर को एक बार मैच करो और ये देखो कि क्या किसी के आंसर एक दूसरे से एग्जैक्टली मिल रहे हैं, तो आंसर आएगा प्रोबेबली not. लेकिन ये भी हो सकता है कि जो आपने आंसर दिए हो शायद कुछ एक बच्चों ने सिमिलर आंसर भी दिए हो, जैसे कि how many likes reading the same kind of book, how many different languages are spoken by the student in your class. तो इनके आंसर सेम हो सकते हैं। जैसे कि सपोज करो आपने अगर यहाँ लिखा कि आपको हॉकी खेलना पसंद है एंड क्लासरूम में तीस बच्चे हैं, तीस बच्चों में से पांच बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिनको सभी को हॉकी खेलना पसंद हो, एंड इस तीस में से कुछ पंद्रह बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिनको क्रिकेट खेलना पसंद हो। सो, कहने का मतलब है आप कुछ चीजों में तो एक दूसरे से बिल्कुल सिमिलर होते हो, कुछ चीजों में आप एक दूसरे से बिल्कुल अलग होते हो।
So by now you must have recognised, अभी तक आप ये समझ गए होंगे कि हम एक दूसरे से क्लासरूम में डिफरेंट भी होते हैं, एक दूसरे से कुछ तरीकों में सिमिलर भी होते हैं। अब आगे बात करते हैं Making Friends के बारे में। यहाँ Making Friends में आप लोगों के आगे एक स्टोरी बताई है, लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। Do you think it would be easy for you to make friends with someone who was very different from you? तो क्वेश्चन का मतलब ये है कि क्या आप एक ऐसे इंसान को अपना दोस्त बनाओगे जो आपसे बिल्कुल अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है? एंड इसी क्वेश्चन पर बेस्ड ये स्टोरी है। यहाँ पर दो लड़कों की स्टोरी बताई गई है, एक समीर है, एक समीर दो है। दोनों का नाम समीर होता है, समीर एक एंड समीर दो करके हम इस स्टोरी को जानेंगे। इसके अलावा ये दोनों अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, दोनों का कल्चर अलग है, ठीक है, दोनों का रीजनल अलग है। तो यहाँ पर समीर दूसरे समीर की एक स्टोरी बता रहा है और ये कहता है कि जो समीर है ना, वो समीर दो जो है वो जनपथ पर, जनपथ क्रॉसिंग पर न्यूज़पेपर बेचता है। अब जनपथ क्रॉसिंग एक बिजी इंटरसेक्शन है। बिजी इंटरसेक्शन का मतलब ये होता है कि वहाँ पर बहुत लोग आते जाते रहते हैं। तो इस बिजी इंटरसेक्शन पर समीर दो न्यूज़पेपर बेचता है। Every time I cycled past he would run after me holding out the English newspaper. कि जैसे ही मैं जनपथ क्रॉसिंग से डेली साइकिल लेकर जाता हूं ना, वैसे ही ये समीर दो हमेशा मेरे पीछे पीछे भागता हुआ आता है एंड इसके हाथ में इंग्लिश पेपर होता है। And screaming out the evening's headline in a mixture of Hindi and English words. इसके अलावा ये समीर दो क्या करता है, मेरे पीछे पीछे भागता तो आता है न्यूज़पेपर लेकर, वो न्यूज़पेपर इंग्लिश में होता है लेकिन ये हेडलाइंस जो बोलता है ना वो इंग्लिश और हिंदी का मिक्सचर होता है। सो, इस टाइम मैंने क्या किया, इस टाइम मैंने अपनी साइकिल को रोका पेवमेंट पर एंड समीर दो से पूछा कि भाई मुझे हिंदी न्यूज़पेपर दे दो। जैसे ही मैंने उसे हिंदी न्यूज़पेपर मांगा, his mouth fail open, कि उसका मुंह खुला का खुला रह गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसे ये लगा कि मैं हिंदी नहीं जानता होऊँगा, मैं सिर्फ इंग्लिश जानता होऊँगा, लेकिन मैंने उससे हिंदी न्यूज़पेपर मांगा, उसका मुंह खुला का खुला रह गया। एंड ही आस्क्ड, उसने मुझसे पूछा, you mean you know Hindi, कि क्या तुमको हिंदी आती है? तो मैंने कहा ऑफ कोर्स मुझे हिंदी आती है, और मैंने उससे हिंदी न्यूज़पेपर लिया और उसके रुपए भी मैंने दे दिए। फिर मैंने पूछा why, what did you think, क्यों तुमको क्या लगा कि मुझे हिंदी नहीं आती होगी? तो वो एकदम से कहता कहता रुक गया और उसने कहा कि तुम अंग्रेज लगते हो।
But you mean you can even read Hindi, लेकिन तुम हिंदी भी पढ़ सकते हो, उसने मुझे ये कहा। तो मैंने कहा ऑफकोर्स I can, कि ऑफकोर्स मैं पढ़ सकता हूँ। तो ये बात मैंने एकदम से इम्पेशेंटली होकर कही थी। तो मैंने कहा I can speak, read and write Hindi, मैं हिंदी को लिख भी सकता हूँ, बोल भी सकता हूँ, पढ़ भी सकता हूँ। एंड फिर मैंने ये कहा कि जो हिंदी है ये मेरे स्कूल का एक सब्जेक्ट है जिसे मैं पढ़ता हूँ। तो उसने एकदम से पूछा कि सब्जेक्ट्स, इसका मतलब क्या होता है? How would I explain what a subject was to someone who had never been to school? तो उस टाइम पर जब उसने ये पूछा ना कि सब्जेक्ट क्या होता है, उस टाइम पर मैं उसे एक्सप्लेन नहीं कर पाया क्योंकि मेरे लिए काफ़ी डिफिकल्ट था एक ऐसे इंसान को एक्सप्लेन करना जो कभी स्कूल ही ना गया हो, तो उसे कैसे मालूम पड़ेगा कि सब्जेक्ट हो, होता क्या है। फिर मैंने कहा वेल इट इज समथिंग, कि मैं उसे एक्सप्लेन करने वाला था, इतने में लाइट्स चेंज हो गई और मुझे जो है आगे जाना पड़ा क्योंकि पीछे से ट्रैफिक जो है वो हॉर्न बजाने लग गए थे। ठीक है। The next day he was there again. Next day मुझे वो दोबारा दिखा। अब वो मेरी तरफ मुस्कुरा रहा था और उसके हाथ में हिंदी का न्यूज़पेपर था। अब उसने मुझे कहा कि ये लो भैया आपका अखबार, एंड अब बताएं ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है। तो यहाँ पर जैसे ही समीर दो ने सब्जेक्ट वर्ड बोला तो वो जो सब्जेक्ट वर्ड है, इंग्लिश वर्ड है, उसकी जुबान से बहुत ही स्ट्रेंज लग रहा था। And it sounded like its other meaning in English, that is to be ruled by someone else. देखो अब इस लाइन का मतलब क्या है कि सब्जेक्ट के दो मीनिंग हैं। एक तो हम विषय के बारे में बात करते हैं, जब हम पुस्तकों के बारे में बात करते हैं, मैथ्स, साइंस, इंग्लिश, ये सब्जेक्ट हो गए जो आप स्कूल में पढ़ते हो। एक सब्जेक्ट का मतलब होता है गुलामी, ठीक है, या ये कह लो प्रजा, ठीक है। तो आपको याद है ना ब्रिटिशर्स का टाइम पीरियड, ब्रिटिशर्स ने हम पर क्या किया था, रूल किया था। We were ruled by some other people, those never belong to India. तो वो लोग कौन थे? वो थे ब्रिटिशर्स। तो हम ब्रिटिशर्स के गुलाम थे। तो अब देखो इस लाइन को कैसे रिलेट किया। समीर एक ने ये कहा कि जैसे ही समीर दो जो न्यूज़पेपर बेचता था उसके जुबान से ये इंग्लिश वर्ड सब्जेक्ट निकला, तो ये सब्जेक्ट ऐसे साउंड कर रहा था जैसे कि वो गुलामी के टाइम पीरियड की बात कर रहा हो, ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड की बात कर रहा हो, ठीक है। फिर मैंने कहा कि सब्जेक्ट जो है ये स्टडी से रिलेटेड है। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, दोनों का नाम समीर था, तो समीर एक वो है जो साइकिल पे आता जाता है एंड जो स्कूल में पढ़ता है। समीर दो वो है जो न्यूज़पेपर बेचता है एंड ये कभी स्कूल नहीं गया, ठीक है। तो अब क्या हुआ, इसी टाइम पर रेड लाइट हो गई थी, तो इसीलिए समीर एक ने समीर दो से कुछ क्वेश्चन पूछे। तो पहले मैंने पूछा कि भाई क्या तुम कभी स्कूल नहीं गए? तो समीर दो ने कहा नहीं, मैं कभी स्कूल नहीं गया। इसके साथ साथ समीर दो ने प्राउडली ये भी कहा कि जितनी ऊंची तुम्हारी साइकिल की सीट है ना, जब मैं इतना बड़ा था तब से लेकर अब तक मैं काम कर रहा हूं। पहले मेरी मदर मेरे साथ आती थी, लेकिन अब मैं अकेला यहां पर आकर अखबार बेचता हूं। तो समीर एक ने समीर दो से ये पूछा, where is your mother now, कि तुम्हारी माँ अब कहाँ है। इतने में क्या हुआ, लाइट चेंज हो गई और मुझे आगे जाना पड़ा। लेकिन समीर दो ने पीछे से चिल्लाते चिल्लाते ये कहा कि मेरी माँ मेरठ में है। और इतने में वो कुछ और आगे कहता, उसकी आवाज़ मुझे सुनाई नहीं दी, उसकी आवाज़ ड्राउंड हो चुकी थी due to traffic noise. Traffic की आवाज़ इतनी ज़्यादा थी तो मुझे उसकी आवाज़ सुनाई नहीं दी। नेक्स्ट डे उसने कहा कि मेरा नाम समीर है। अब उसने मुझसे भी बहुत शाई तरीके से शर्मीले अंदाज में पूछा, व्हाट्स योर्स, कि तुम्हारा नाम क्या है। अब मैं अपना नाम तो बताता, लेकिन जैसे ही उसने मुझे अपना नाम बताया ना कि उसका नाम समीर है, ये थोड़ा मोमेंट मेरे लिए इनक्रेडिबल था। मतलब थोड़ा ऐसा मोमेंट था जो ऐसा जी जिस पर जल्दी से विश्वास ना हो। एंड मेरी बाइसिकल भी क्या हो गई थी, वोबल हो गई थी। वोबल का मतलब होता है थोड़ा सा लड़खड़ाना या डगमगाना। थोड़ी शेकन हो गई थी मेरी बाइसिकल, क्योंकि मेरा नाम भी समीर है। तो मैंने उसे कहा my name is Sameer too, कि मेरा नाम भी समीर है। तो उसने कहा व्हाट, कि क्या वाकई में तुम्हारा नाम समीर है? And his eyes lit up, और उसकी आंखों में मेरा नाम सुनकर एक चमक आ गई थी और मैंने कहा यस, मेरा नाम भी समीर है। फिर मैंने इसके बाद कहा कि it's another name for Hanuman's father, you know, कि क्या तुमको पता है हनुमान के फादर का नाम भी समीर है, इसीलिए हम हनुमान को क्या कहते हैं, वायु पुत्र हनुमान, है ना। समीर का मतलब क्या होता है, वायु। So now you are Sameer एक एंड I am Sameer दो। ये बात किसने कही? जो समीर दो है उसने ये बात कही। अब आप कंफ्यूज हो गए होंगे, दोबारा बताती हूँ। जो न्यूज़पेपर बेचता है समीर, उसने कहा कि मैं समीर दो हूं एंड तुम समीर एक हो। तो यहां पर आपको क्लियर हुआ कि समीर एक वो है जो स्कूल जाता है, समीर दो वो है जो न्यूज़पेपर बेचता है, जो स्कूल नहीं जाता।
Something like that I answered and then I held out my hand, हाथ मिलाओ समीर दो। तो उसने जब ये कहा कि मैं समीर दो हूं, तुम समीर एक हो, तो मैंने हाथ निकालकर ये कहा कि चलो अब हाथ मिलाओ समीर दो। His hand nestled in mine like a little bird. उसके हाथ मेरे हाथ में इस तरीके से ऐसे समा गए थे जैसे कि एक घोंसले में एक चिड़िया आराम से छुप के बैठ जाती है। I could still feel its warmth as I cycled away. और अभी भी मुझे उसके हाथों की वो वार्मथ महसूस हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ना कहीं ना कहीं इन दोनों के एक अच्छे कनेक्शन की बात की है कि इनको ये इनका अलग-अलग you know cultural background था, अलग इनकी भाषा कह सकते हो आप, क्योंकि एक को इंग्लिश आती थी, एक को इंग्लिश आती ही नहीं थी, राइट। इसके अलावा दोनों का रिलीजियस बैकग्राउंड अलग था, लेकिन फिर भी दोनों को एक दूसरे से वार्मथ महसूस हुई। The next day he did not have his usual smile for me. अब मैंने जब उसे नेक्स्ट डे देखा समीर दो को, उसके फेस पर वो स्माइल नहीं थी जो डेली बेसिस पर मुझे देखकर होती है। सो, मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ, तो उसने मुझे बताया कि there is trouble in Meerut, कि मेरठ में थोड़ी सी दिक्कत हो गई है। Many people are being killed there in riots. And फिर उसने कहा कि बहुत सारे लोग मेरठ में मारे गए हैं ड्यू टू रायट्स। रायट्स का मतलब होता है दंगे फसाद होना। I looked at the headlines. फिर मैंने एकदम से हेडलाइन में देखा तो हेडलाइन में था कम्युनल रायट्स इट ब्लेज्ड। तो कम्युनल रायट्स जो है हेडलाइन में चमक रहा था। ब्लेज्ड का मतलब होता है चमकना। तो हेडलाइन बड़े ही मोटे-मोटे बोल्ड अक्षर में लिखा हुआ होता है ना, तो कम्युनल राइट्स लिखा हुआ था न्यूज़पेपर में। अब ध्यान से सुनो कम्युनल राइट्स का मतलब क्या होता है। कम्युनल राइट्स ऐसा दंगा फसाद होता है जो अलग-अलग रिलीजियस बैकग्राउंड के बीच में होता है। जैसे कि for example Hindu and Muslim के बीच में लड़ाई हो, हिंदूज पीपल ये कहें कि हम तुमसे बढ़ चढ़ कर हैं, तुम हमारे आगे इंफीरियर हो, हम तुमसे सुपीरियर हैं। एंड इसके अलावा मुस्लिम ये कहे कि हम सुपीरियर हैं, हिंदू इंफीरियर हैं। तो जब दो अलग-अलग धर्म के लोगों के बीच में लड़ाई होती है और इस लड़ाई में जब ये लोग एक दूसरे को मारने काटने पर आ जाते हैं तो उसी को हम कम्युनल राइट्स कहते हैं। फिर मैंने उसे कहा कि समीर, और मेरे इतना कहने पर समीर दो ने ये बोला कि मैं मुस्लिम समीर हूँ एंड मेरे सभी रिलेटिव्स मेरठ में रहते हैं। इसके साथ-साथ उसकी आंखें भर आई थी, मतलब उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। एंड मैंने उसके शोल्डर को टच करके उसको हौसला देने की कोशिश की एंड उसने मेरी तरफ नज़र उठाकर नहीं देखा। अब अगले दिन मुझे समीर दो दिखा ही नहीं क्रॉसिंग पर। क्रॉसिंग का मतलब होता है चौराहा, ठीक है। Neither the, neither the day after nor ever again, ना मुझे उसके अगले दिन और ना फिर कभी मुझे समीर दो दिखा। एंड मुझे ना कोई न्यूज़पेपर इंग्लिश या हिंदी मीडियम में कोई भी न्यूज़पेपर ये नहीं बता सकता था कि समीर दो कहाँ गया है।
आगे देखो, यहाँ पर, अ, आपको ये बताना है कि समीर एक और समीर दो में क्या डिफरेंस है। तो देखो, पहला डिफरेंस ये है कि समीर एक स्कूल जाता था, समीर दो स्कूल नहीं जाता था। दूसरा डिफरेंस है समीर एक एक वेल फ्लरिश्ड फैमिली से था, समीर दो जो है वो गरीब फैमिली से था, इसलिए तो वो न्यूज़पेपर बेचता था। तीसरा डिफरेंस ये है कि दोनों का कल्चरल बैकग्राउंड अलग था एंड इसके अलावा दोनों का रिलीजन भी अलग था। समीर एक हिंदू था, समीर दो मुस्लिम था। एक और डिफरेंस यहाँ पर बन जाता है कि दोनों का रीजनल बैकग्राउंड अलग था। समीर एक कहाँ से था? जनपद, एंड समीर दो मेरठ से था। तो यहाँ पर आपको तीन डिफरेंस बताने थे, मैंने यहाँ पर चार से पांच डिफरेंस बता दिए। एक यहाँ पर कल्चर का भी ऐड आप कर सकते हैं, ठीक है। समीर एक इंग्लिश में बोलना जानता था, समीर दो हिंदी में बोलना जानता था, बट फिर भी इन दोनों ने एक दूसरे से बात की। हालांकि इनकी लैंग्वेज अलग है, घर पे बोलने वाली भाषा अलग है इनकी, फिर भी इन्होंने एक दूसरे से कम्युनिकेशन किया। ऐसा इसलिए हुआ, दे मेड द एफर्ट, क्योंकि इन लोगों ने प्रयास किया, एफर्ट किया एक दूसरे से बात करने का, क्योंकि इनको ये जरूरी लगा। समीर एक एंड समीर दो दोनों अलग-अलग रिलीजियस एंड कल्चरल बैकग्राउंड से आते हैं। जैसे कि अगर हम समीर एक की बात करें तो समीर एक हिंदू है, समीर दो क्या है? मुस्लिम है। तो ये क्या हुआ? हिंदू एंड मुस्लिम, मतलब डिफरेंट रिलीजियस बैकग्राउंड हो गया। इसके अलावा दोनों का कल्चरल बैकग्राउंड भी अलग था। Different religious and cultural background होने के बावजूद भी दोनों के बीच में दोस्ती हुई। एंड ये जो different culture, different religious background है, ये diversity का एस्पेक्ट है, मतलब diversity का पार्ट है, ठीक है। अब आपको यहाँ बताना है कि समीर एक एंड समीर दो अलग-अलग रिलीजियस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, तो दोनों के कौन से ऐसे फेस्टिवल है जिनको ये सेलिब्रेट करते हैं। तो समीर एक हिंदू है तो दिवाली होली आ गया, समीर दो जो है वो ईद को सेलिब्रेट करता है क्योंकि वो मुस्लिम है, राइट। अब आपको भी यहाँ पर एक स्टोरी से अपने आप को रिलेट करना है कि क्या आपकी भी कभी ऐसी किसी इंसान के साथ दोस्ती हुई है जो अलग हो आपसे, जो आपसे अलग रिलीजियस एंड कल्चरल बैकग्राउंड से बिलोंग करता हो। अगर हुई है तो आप अपनी स्टोरी को रिलेट करो और डिस्क्राइब करने की कोशिश करो। In addition to their diverse religious and cultural background, there are other ways in which Sameer ek and Sameer do are different from each other. देखो, अभी हमने ये जाना कि दोनों समीर के बीच में रिलीजियस एंड कल्चरल बैकग्राउंड का डिफरेंस था, लेकिन इसके अलावा एक और डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है कि समीर एक स्कूल जाता है, समीर दो स्कूल जाने की बजाय न्यूज़पेपर बेचता है। तो अब एक क्वेश्चन आएगा आपके सामने कि क्या ये diversity का पार्ट है कि समीर एक स्कूल जाता है, समीर दो न्यूज़पेपर बेचता है, क्या ये diversity का पार्ट है? नहीं, ये diversity का पार्ट नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना, ये इनइक्वालिटी का पार्ट है, diversity का पार्ट नहीं है।
अब आगे यहाँ पर आपको कुछ चीजें डिस्कस करनी है कि समीर दो स्कूल क्यों नहीं जाता था। Do you think it would have been easy for him to attend the school if he wanted to? क्या अगर वो स्कूल जाना चाहता तो क्या उसके लिए ये ईजी होता स्कूल में जाना और स्कूल अटेंड करना? तो अपने ओपिनियन आपको यहाँ पर बताने हैं। In your opinion is it a, uh, in your opinion is it a fair situation that some children get to go to school and others do not? तो अब आपको यहाँ ये बताना है कि क्या आपकी नज़र में ये फेयर सिचुएशन है कि कुछ लोग तो स्कूल जाते हैं और कुछ बच्चे स्कूल जाते ही नहीं हैं, तो आपको बताना है कि क्या ये सही चीज़ है। तो देखा जाए तो ये सही नहीं है, सबके पास अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, वो भी इक्वल अपॉर्चुनिटी, है ना। चलिए अब आगे इसी चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। समीर दो स्कूल नहीं जाता था, रीजन क्या है? रीजन है कि उसको कभी अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिली स्कूल जाने की। परहैप्स यू हैव नोटिस्ड कि आपके आसपास के एरिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बहुत गरीब हैं, जिनके पास इनफ खाने के लिए नहीं है एंड पहनने के लिए इनफ कपड़े नहीं है, इसके अलावा उनके पास इनफ स्पेस नहीं है रहने के लिए। सो, ये जो डिफरेंस है ना, ये डिफरेंस diversity का पार्ट नहीं है, बल्कि ये डिफरेंस जो है ये diversity का पार्ट ना होकर ये इनइक्वालिटी का पार्ट है, ध्यान रखना। तो diversity का पार्ट है क्या? देखो, कल्चर बैकग्राउंड अलग होना diversity का पार्ट है, भाषा अलग होना, लैंग्वेज अलग होना diversity का पार्ट है। इसके अलावा रिलीजियस बैकग्राउंड अलग होना diversity का पार्ट है। इसके अलावा रीजनल बैकग्राउंड अलग होना diversity का पार्ट है। लेकिन अगर एक बच्चा स्कूल जा रहा है, दूसरा बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, एक बच्चे के पास क-, पहनने ओढ़ने को कपड़े हैं, दूसरे बच्चे के पास नहीं है, एक परिवार के पास खाने पीने के लिए खूब चीजें हैं, दूसरे परिवार के पास नहीं है, तो ये diversity का पार्ट नहीं है। ये किस चीज का पार्ट है? इनइक्वालिटी का पार्ट। इनइक्वालिटी को हम क्या कहते हैं? असमानता कहते हैं। तो अब आपको यहां पर ध्यान का क्या देना है इस चैप्टर में कि diversity एंड इनइक्वालिटी दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। इनइक्वालिटी जिसे हम असमानता कहते हैं, inequality comes about when a person doesn't have the resources and opportunities that are available to other person. तो इनइक्वालिटी का मतलब क्या होता है कि जब हम किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी ना दें या किसी को इक्वल रिसोर्सेज ना मिले तो वहां पर असमानता आ जाती है, वहां पर एक रिफ्ट क्रिएट हो जाता है अमीर गरीब के बीच में, ठीक है। तो यही क्या होती है? इनइक्वालिटी होती है।
The caste system is another example of inequality. Inequality का एक अनदर एग्जाम्पल है कास्ट सिस्टम, मतलब जाति प्रथा। अब इस जाति प्रथा में सोसाइटी को अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड किया हुआ था डिपेंडिंग अपॉन द वर्क। तो लोगों के काम के बेसिस पर डिवाइड किया हुआ था। एंड इसके अलावा जो जिस ग्रुप से बिलोंग करता था उसको उसी ग्रुप में रहना होता था, कहीं और ग्रुप में वो नहीं जा सकता था या किसी और ग्रुप का वो काम नहीं पकड़ सकता था। अब इस चीज को मैं थोड़ा अच्छे से समझाती हूँ। देखो, वैसे तो हम ये क्लास सिक्स की हिस्ट्री में पढ़ चुके हैं कि चार वर्ण में बांटा हुआ था। सबसे पहले ब्राह्मण्स थे, फिर क्षत्रियाज थे, फिर वैश्य एंड then शूद्राज। एंड जो शूद्राज में भी जो स्केवेंजिंग का काम करते थे, ड्रेनेज वगैरह का काम करते थे, ड्रेनेज क्लीन करने का काम या लैट्रिन क्लीन करने का काम जो करते थे, उनको अनटचेबल कहा जाता था। ठीक है, तो अब देखो अलग-अलग ग्रुप में बांटा हुआ था लोगों को उनके काम के बेसिस पर। तो जो पुजारी थे, जो लर्न्ड पीपल थे, जो लर्न्ड ब्राह्मण थे, वो ऊपर की कास्ट में आ गए। जो वॉरियर थे वो क्षत्रियाज में आ गए। इसके अलावा जो मर्चेंट, ट्रेडर, क्राफ्ट पर्सन थे वो वैश्याज में आ गए। एंड शूद्राज में वो लोग आ गए जिनको सो कॉल्ड लोअर कास्ट कहा जाता था। तो काम के बेसिस पर इस तरीके से वर्ण में बांटा हुआ था। एंड ये भी एक्सपेक्ट किया जाता था कि जो जिस ग्रुप में है वो उसी ग्रुप का काम करेगा। जैसे कि अगर एक कुम्हार का बेटा है, अगर वो कुछ और बनना चाहे तो वो नहीं बन सकता था। कुम्हार का बेटा कुम्हार ही बनेगा, मतलब कुम्हार का बेटा भी घड़े बनाएगा। ठीक है, तो जैसे कि अगर क्षत्रिय का बेटा होगा तो वो क्षत्रिय वाला ही काम करेगा, वैश्य का बेटा होगा वो वैश्य वाला ही काम करेगा, शूद्राज का बेटा होगा वो वही काम करेगा जो शूद्रा ग्रुप के लोग करते हैं। तो आप समझे मेरी बात कि एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप का काम पकड़ना अलाउड नहीं था। इनसे ये एक्सपेक्ट किया जाता था आप जिस ग्रुप में हो आप वही काम करोगे। तो अब हमें ये देखने को मिला कि लोगों में टैलेंट होने के बावजूद भी इनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी। जैसे कि एक कुम्हार के बेटे से एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो भी यही सेम काम करे जो उसके पिताजी करते हैं, चाहे उसका बेटा कितना भी इंटेलिजेंट हो, लेकिन उसे अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी। This system was considered irreversible. ये सिस्टम इरिवर्सिबल था जिसको स्टॉप करना मुश्किल था, because you were not supposed to change your profession, क्योंकि आपको अपना प्रोफेशन चेंज करने की आजादी नहीं थी। एंड इसके अलावा ये भी फ्रीडम नहीं थी कि आप अपने प्रोफेशन के अलावा दूसरे के प्रोफेशन की जानकारी लो, सिर्फ अपने प्रोफेशन तक सीमित रहो, दूसरे के प्रोफेशन में आपको नहीं जाना, उसकी जानकारी भी नहीं लेनी। So this created a situation of inequality. तो यहीं पर हम क्या देखते हैं, इनइक्वालिटी देखते हैं। तो हमें ये देखने को मिला कि अपर कास्ट ऊपर जाती गई, सो कॉल्ड लोअर कास्ट और ज्यादा नीचे आती गई। तो हमें दोनों के अंदर रिफ्ट देखने को मिला।
आप इस चैप्टर में एंड आगे आने वाले काफी चैप्टर्स में इनइक्वालिटीज के बारे में पढ़ोगे, अलग-अलग तरीके की इनइक्वालिटी पढ़ोगे। अब ये जो नेक्स्ट टॉपिक है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं एंड इसके अलावा आपको कोई डाउट है ना कमेंट सेक्शन में लिखिए एंड प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करे किए बिना बिल्कुल मत जाना। I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Bye bye. Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग Class 6 की Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर का हमने ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट कर लिया, आज हम सेकंड पार्ट इसका देखेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने ये जाना कि diversity क्या होती है, diversity एंड इनइक्वालिटी दोनों में क्या डिफरेंस है। अब हम जानेंगे कि diversity हमारी लाइफ में क्या कुछ नया ऐड करती है। तो सेकंड पार्ट में हम ये देखेंगे कि diversity के कुछ सिग्निफिकेंट पॉइंट क्या हैं। ठीक है, अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। जैसे कि आपने समीर एक समीर दो की स्टोरी जानी एंड आपको ये पता चला कि दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन गए थे। वैसे ही आपकी लाइफ में भी कोई ऐसे दोस्त होंगे जो आपसे बिल्कुल अलग होंगे, क्योंकि समीर एक एंड समीर दो दोनों की स्टोरी में हमने ये जाना एक दूसरे से ये अलग रिलीजियस बैकग्राउंड से थे, रीजनल बैकग्राउंड अलग था दोनों का एंड कल्चर बैकग्राउंड अलग था, फिर भी ये एक दूसरे के दोस्त बने। इन द सेम वे आपके भी कोई ऐसे फ्रेंड होंगे जो आपसे बिल्कुल डिफरेंट होंगे एंड आपने अपने ऐसे डिफरेंट दोस्तों के घर पर अलग तरीके का खाना भी खाया होगा, क्योंकि अलग-अलग रिलीजन में, अलग-अलग कल्चर एंड रिलीजियस बैकग्राउंड में तरह-तरह के कुजीन बनते हैं। ठीक है, सबकी अपनी अलग-अलग स्पेशलिटी होती है। इसके अलावा आपने अपने दोस्तों के डिफरेंट फेस्टिवल्स भी सेलिब्रेट करे होंगे एंड उनके कस्टम्स, रीति रिवाज जो पहनने ओढ़ने के हैं, कपड़े वगैरह, वो भी ट्राई करे होंगे। आपने अपने ऐसे दोस्तों की भाषा भी सीखने की कोशिश की होगी, right. In the same way जब आप रीडिंग करते हो या स्टोरी सुनते हो तो आप अलग-अलग स्टोरी सुनना पसंद करते हो, अलग-अलग स्टोरीज पढ़ना पसंद करते हो, अलग-अलग एडवेंचर के बारे में सुनना पसंद करते हो, जैसे कि अलग-अलग एनिमल, पीपल, इनफैक्ट कभी-कभी तो आप हॉरर स्टोरी सुनना पसंद करते हो, राइट। एंड समटाइम्स आपको ये भी अच्छा लगता है कि आप खुद स्टोरी बना रहे हो। Many young people feel happy when they read a good story because it gives them lot of ideas to make up more stories. तो जो यंग पीपल हैं उनको अलग-अलग ये स्टोरीज सुनना एंड अलग-अलग स्टोरीज पढ़ना एंड अलग-अलग बुक्स रीड करना इसलिए पसंद है क्योंकि उनको अलग-अलग स्टोरीज से अलग-अलग आइडियाज मिलते हैं।
एंड जो लोग स्टोरी लिखते हैं, जो स्टोरी टेलर होते हैं, वो आइडियाज कहाँ से लेते हैं? उनको आइडियाज आते हैं डिफरेंट प्लेसेस से, अलग-अलग बुक्स से, रियल जिंदगी से एंड खुद की इमेजिनेशन से। तो आप यहाँ पर क्या समझे? यहाँ पर आप ये समझे कि हम लोग अलग स्टोरीज पढ़ते हैं, ठीक है। कभी-कभी हमें थ्रिलर स्टोरीज पसंद है, कभी-कभी हमें फिक्शनल, नॉन फिक्शनल स्टोरीज पसंद आती हैं, हमें हॉरर स्टोरीज पसंद आती हैं, हम अलग-अलग एडवेंचर देखना, सुनना, पढ़ना पसंद करते हैं। तो इनसे हमें हेल्प ये मिलती है कि हमें अलग-अलग आइडियाज मिलते हैं। एंड जो स्टोरी टेलर होते हैं, जो स्टोरीज वगैरह लिखते हैं, उनको आइडियाज भी तो ऐसे ही आते हैं जब वो अदर अदर प्लेसेस पर विजिट करते हैं। एंड इसके अलावा वो अलग-अलग बुक्स पढ़ते हैं, अपनी रियल ज़िंदगी से वो इंस्पिरेशन लेते हैं, दूसरों की ज़िंदगी से इंस्पिरेशन लेते हैं, अपनी इमेजिनेशन को फिर वो स्टोरी में डालते हैं। So in the same way, जब आप ऐसे दोस्तों से मिलते हो जो आपसे अलग हैं, अलग कल्चर, अलग रिलीजन एंड रीजनल बैकग्राउंड से हैं, तो आपको वहां पर क्या सीखने को मिलता है? आपको उनके थॉट प्रोसेस समझने को मिलते हैं, आपको पता चलता है दूसरों के कल्चर के बारे में, ठीक है। तो diversity हमारी जिंदगी में बहुत कुछ नया ऐड करती है। Some may have lived in forests close to animals and chosen to write of their fights and friendship. कुछ ऐसे राइटर्स होते हैं जो फॉरेस्ट में रहकर एनिमल्स की जिंदगी के बारे में बारीकी से देखते हैं, फिर उनकी फाइट्स एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ उनकी जो बॉन्डिंग होती है एनिमल्स की, उसके बारे में लिखते हैं। Others read real account of kings and queens. Real account जो आप हिस्ट्री में पढ़ चुके हो कि राजा रानियों के रियल अकाउंट लिखे जाते थे, ठीक है। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो रियल अकाउंट्स को पढ़ना पसंद करते हैं, ये जानना, अ, पसंद करते हैं कि पहले राजा रानी किस तरीके से रहा करते थे। And wrote stories about love and honour. कुछ ऐसे स्टोरी टेलर होते हैं, स्टोरी राइटर होते हैं जो राजा रानी की स्टोरीज लिखना पसंद करते हैं, उनके लव, उनके ऑनर के बारे में लिखना पसंद करते हैं। जैसे कि आप ऑलरेडी हिस्ट्री में पढ़ के आ चुके हो, क्रॉनिकलर्स जैसे हो गए, है ना। Some dipped into their own childhood memories of school and friends and wrote stories of adventure. कुछ अपनी ही जिंदगी के बारे में, अपनी चाइल्डहुड मेमोरीज के बारे में लिखते हैं, स्कूल में उनके कौन दोस्त थे, स्कूल की मेमोरीज, इसके अलावा उनके खुद के एडवेंचर, इन सब चीज़ों के बारे में लिखना पसंद करते हैं। अब इमेजिन करो कि जो स्टोरी टेलर्स एंड राइटर्स हैं, अगर उन राइटर्स एंड स्टोरी टेलर को ये कहा जाए कि आपको एक ही जगह पर रहना है, इसके अलावा दो कलर के आपको कपड़े पहनने हैं हमेशा के लिए, जैसे कि रेड एंड वाइट। इसके अलावा आपको एक ही सेम फूड खाना है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कि आपको हर टाइम आलू ही आलू खाने हैं।
एंड आपको दो एनिमल्स का ही टेक केयर करना है, जैसे कि डियर एंड कैट। इसके अलावा आपको खेलने में सिर्फ एक ही गेम दिया जाएगा, स्नेक्स एंड लैडर्स, जिसे हम सांप सीढ़ी कहते हैं। तो अब एक बात बताओ, जब हम इन लोगों को ऐसे लिमिटेड कर देंगे, क्या ये स्टोरीज लिख पाएंगे? नहीं लिख पाएंगे। क्यों नहीं लिख पाएंगे? क्योंकि इन्होंने diversity ही नहीं देखी। तो diversity देखो हमारी लाइफ में कितना कुछ ऐड करती है। आप ना diversity के थ्रू बहुत सारी चीज़ें सीखते हो। आप एक दूसरे के कल्चर के बारे में जानते हो, एक दूसरे के थॉट प्रोसेस के बारे में जानते हो, एक दूसरे का परसेप्शन समझने की कोशिश करते हो। हार्मनी पीस के साथ रहना आपको तभी आता है जब आप एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हो। इसके अलावा आप diversity से इमेजिनेशन को इंक्रीज करते हो, diversity से आपको तरह-तरह की स्टोरीज पता चलती हैं। तो diversity हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ ऐड करती है। अगर आपको एक स्पेसिफिक एरिया में रहने को बोल दिया जाए एंड ये बोला जाए एक ही तरीके के कपड़े पहनने हैं, एक ही खाना खाना है, तो आप देखो एक तो बोर तो हो ही जाओगे, बोरियत तो फील करोगे ही करोगे, क्योंकि आपकी लाइफ में कुछ भी नया होगा नहीं। इसके अलावा आप बोरियत के मारे ना तो कुछ लिख सकते हो ना पढ़ सकते हो, एक ही चीज़ पढ़ के बोर हो जाओगे एंड एक ही चीज़ लिखते लिखते भी बोर हो जाओगे। सो कहने का मतलब है कि अगर हम story tellers and story writers को भी अगर ये कहें एक ही जगह पर रहो, एक ही तरीके के कपड़े पहनो, एक ही गेम खेलो, एक ही एनिमल को पालो, तो इससे होगा क्या? क्या वो स्टोरी लिख पाएंगे? नहीं लिख पाएंगे ना। बस वही है। अब हम जानेंगे Diversity in India. अब हमारे प्यारे भारत में diversity क्या है, इसका क्या रोल है, इसके बारे में हम जानेंगे एंड diversity में फिर हम यूनिटी भी पढ़ेंगे, ठीक है। India in our country of many diversities. हमारे भारत में तरह तरह की डाइवर्सिटीज आपको देखने को मिलती हैं। हम अलग-अलग भाषा बोलते हैं, मतलब यहाँ तो ऐसा है कुछ किलोमीटर के बाद भाषा बदल जाती है। अलग-अलग फूड हैं सबके। इसके अलावा अलग-अलग फेस्टिवल्स हैं यहाँ पर। इसके अलावा अलग-अलग रिलीजन को प्रैक्टिस करने वाले लोग हैं। तो ये सब किसका पार्ट है? ये सब diversity का ही तो पार्ट है। But actually if you think about it, अगर आप ध्यान से देखो, इतनी diversity होने के बावजूद भी we do many things that are similar. हम ऐसी चीजें करते हैं जो सिमिलर है, बस उनको करने का तरीका अलग होता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप पूजा पाठ ही लगाओ, हिंदूज जो हैं उनका पूजा पाठ करने का तरीका अलग है, मुस्लिम्स का अलग है, राइट। लेकिन अगर आप देखो तो इसमें सिमिलैरिटी है। क्या सिमिलैरिटी है? ऊपर वाले को ही पूजते हैं ना सब, कहते हैं ना कि भगवान तो एक ही है, बस उनकी पूजा करने का तरीका अलग है। सो, देखा जाए तो बहुत सिमिलैरिटी है यहाँ पर, हम करते एक ही चीज है बट करने का तरीका अलग-अलग होता है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है how do we explain diversity. हम diversity को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर हम आज से 200-300 साल पहले की बात करें तो? तो अगर हम आज से 200 या उससे थोड़ा सा और पहले की बात करें, मतलब वो टाइम पीरियड जब हमारी जिंदगी में ना तो ट्रेन थी, ना एरोप्लेन थे, ना बस थी, ना कार थी, लेकिन फिर भी people travelled from one part of the world to another. तो देखो, हमारी जिंदगी में जब ना ट्रेन, ना एरोप्लेन, ना बस, ना कार, कुछ भी नहीं था, फिर भी लोग एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, ट्रैवल किया करते थे। कैसे ट्रैवल करते थे? शिप्स के थ्रू, हॉर्सेस से, मतलब घोड़े पर बैठकर, या कैमल्स का यूज करते थे, ऊंट का यूज किया करते थे, या फिर पैदल पैदल निकल जाया करते थे। ठीक है, अब हम यहाँ ये जानेंगे इस पैराग्राफ में कि लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल क्यों करते थे, जबकि ना एरोप्लेन थे, ना ही किसी तरीके की कार, व्हीकल, कुछ भी नहीं था, फिर भी लोग एक जगह से दूसरी जगह बहुत दूर दूर प्लेसेस पर, डिस्टेंट प्लेसेस पर ट्रैवल क्यों करते थे, रीजन क्या था उसके पीछे? तो यहाँ पर कुछ वेरियस रीजन बताए हैं। Often they went in search of new land, नई जमीन की तलाश में जाते थे। New places to settle in, कुछ नए सेटलमेंट की वजह से जाते थे। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे थे जो ट्रेडिंग के लिए जाया करते थे, उनको ट्रेवल करना पड़ता था। And because it took so long to travel, once they got to a place, people stayed there for a long time. It means कि ट्रैवलिंग करने में बहुत टाइम लगता था। क्यों? क्योंकि व्हीकल नहीं था, एरोप्लेन नहीं थे, ट्रेन नहीं थी, तो इस वजह से ट्रैवलिंग करने में बहुत टाइम जाता था। इसके अलावा जब वो ट्रैवलिंग करते थे पहले के टाइम पर, तो नेचुरल फ्रंटियर को क्रॉस करना पड़ता था। तो जब भी वो ट्रैवल करके एक जगह पहुंच जाते थे तो वो लोग वहां पर काफी टाइम के लिए, लंबे समय के लिए रहा करते थे, क्योंकि ट्रैवलिंग करने में टाइम भी तो बहुत लगता था ना। इसके अलावा कुछ और रीजन भी थे कि लोग क्यों ट्रैवल करते थे एक जगह से दूसरी जगह। Many other left their homes because famine की वजह से। फैमीन का मतलब होता है जब स्केरसिटी ऑफ फूड हो जाए, मतलब जब खाने के लिए रोटी ना हो, ठीक है, रोटी सब्जी ना हो। इसके अलावा कुछ इलाकों में अगर सूखा पड़ जाता था, ड्रॉट आ जाता था, तो लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे। एंड जब किसी एरिया में उनको इनफ खाने के लिए फूड नहीं मिलता था तो चले जाते थे दूसरी जगह पर। इसके अलावा कुछ लोग वर्क की सर्च में, काम की तलाश में निकल जाया करते थे। एंड कुछ लोग इसीलिए ट्रैवल करते थे, क्या पता वहां पर वॉर वगैरह या अटैक होता हो उन पर, तो उस डर की वजह से वो निकल जाया करते थे। सो, बहुत सारे ऐसे रीजन थे कि लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे। लेकिन ये देखो कि व्हीकल्स ना होने की वजह से भी लोग ट्रैवल किया करते थे। हालांकि ट्रैवल करने में बहुत टाइम लगता था और इस वजह से वो एक जगह जब सेटल हो जाते थे तो वहां काफी लंबे समय तक रुका करते थे। बट फिर भी ये देखो कि ना एरोप्लेन, ना ट्रेन, ना गाड़ी, ना बस, कुछ भी नहीं था, फिर भी लोग ट्रैवल करते थे। अब इस ट्रैवलिंग से हुआ क्या? इस ट्रैवलिंग से हुआ ये कि अलग-अलग कल्चर के लोग एक दूसरे के साथ आकर रहने लगे, तो इनमें एक दूसरे का कल्चर मिक्स हो गया एंड मिक्स कल्चर में हम ये देखते हैं कि कुछ नया तरीके का कल्चर जो है वो क्रिएट हुआ। तो आइए इसके बारे में अब हम जानते हैं कि इस ट्रैवलिंग की वजह से कल्चर कैसे मिक्स हुआ, ठीक है। Sometimes as they begin to make their homes in new places, people begin to change a little and at others times they manage to do the things in old ways. देखो इस लाइन में क्या लिखा है, बहुत इंटरेस्टिंग सी और बहुत ही ऐसी चीज लिखी है जिससे आप रिलेट कर पाओगे कि कुछ लोग जब एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, ठीक है, नए प्लेसेस में जाते, वहां पर जाकर वो रहने लग जाते, तो ऐसा करते करते अलग-अलग कल्चर के लोग एक दूसरे के साथ एक एरिया में रहने लगे। तो इसमें से कुछ लोग तो ऐसे थे जो न्यू चीज़ों को अडेप्ट करने लगे, नई चीज़ों को सीखने लगे एंड थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगे। इनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो अभी भी अपने पुराने रीति रिवाजों को छोड़ना नहीं चाहते थे। तो इसीलिए हमें ये देखने को मिला कि इस नए पुराने का मिक्सचर हो जाता है, इनकी लैंग्वेज का, इनके फूड, इनके रिलीजन का एक हमें मिक्सचर देखने को मिलता है और यहीं से होता है इंटरमिक्सिंग ऑफ द कल्चर्स, और जिससे हमें कुछ नया और एक डिफरेंट तरीके का नजरिया, एक डिफरेंट तरीके का कल्चर में पर्सपेक्टिव भी देखने को मिलता है। The history of many places, अगर हम अलग-अलग प्लेसेस की हिस्ट्री उठाकर देखें तो हम ये जानेंगे कि अलग-अलग प्लेसेस में अलग-अलग कल्चर थे एंड अलग-अलग कल्चर ने लोगों की लाइफ को, लोगों के कल्चर को शेप किया। तो इसी वजह से हम ये देखते हैं कि डिफरेंट कल्चर होने की वजह से हमें अलग-अलग रीजन्स, मतलब अलग-अलग एरिया में भी diversity इसीलिए देखने को मिलती है क्योंकि हर एक एरिया की अलग यूनिक हिस्ट्री रही है, right. Similarly, diversity also comes about when people adapt their lives to geographical area in which they live in. तो diversity तब होती है जब लोग ना एक ज्योग्राफिकल एरिया जहां पर वो रह रहे हैं वहां की लाइफ को जब वो अडेप्ट करने लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो लोग सी एरिया के पास रहते हैं उनका जो रहन सहन है उन लोगों से बिल्कुल अलग होगा जो माउंटेनियस एरिया पर रहते हैं, क्योंकि दोनों में हमें ये देखने को मिलता है जो सी एरिया हो गया, जो कोस्टल एरिया हो गए एंड जो माउंटेनियस एरिया हो गए, इन दोनों एरिया का जो ज्योग्राफिकल एरिया ये है अलग-अलग एटमॉस्फेयर है, एनवायरनमेंट अलग है।
तो यही एक Diversity कहलाती है। कैसे? कि सी एरिया में रहने वाले लोग अलग तरीके से रहते हैं, माउंटेनियस एरिया में रहने वाले लोग अलग तरीके से रहते हैं, दोनों अलग तरीके के कल्चर, रिलीजन इन सबको फॉलो करते हैं, राइट। तो इसी से हमें Diversity भी देखने को मिलती है। क्यों? दोनों एरिया में रहने वाले लोगों का फूड अलग है, रहने का तरीका अलग है, इनफैक्ट आपको बोलचाल में भी डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ हम यही जानेंगे कि जो माउंटेनियस एंड कोस्टल एरियाज में रहने वाले लोग हैं उनके बीच में किस तरीके का डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। हमें दोनों ही रीजनल एरियाज में क्लोथिंग डिफरेंस देखने को मिलता है, दोनों का, दोनों एरिया में रहने वाले लोगों का पहनावा अलग है। इसके अलावा ईटिंग हैबिट्स अलग होती हैं। इसके अलावा वो जिस तरीके का काम करते हैं वो भी एक दूसरे से अलग होता है, राइट। एंड अगर आप शहर एंड गांव में रहने वाले लोगों की बात करो तो इनके बीच में भी बहुत डिफरेंसेस है। जैसे कि शहर वाले लोग जो हैं वो फिजिकल सराउंडिंग से इतना क्लोजली नहीं रहते, that means कि वो खेतीबाड़ी से थोड़ा सा दूर रहते हैं। अगर गांव में देखें तो गांव में सब्जियां वगैरह उगाई जाती हैं, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ की जाती है। वेयर एज अगर शहरों की बात करें तो शहरों में बहुत कम वेजिटेबल्स एंड ग्रेन्स को ग्रो किया जाता है, क्योंकि शहरों में हम देखते हैं इंडस्ट्रियल एरियाज होते हैं, राइट। तो शहरों में क्या होता है कि आपको एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ बहुत ही सेल्डम देखने को मिलती है, बहुत ही कम देखने को मिलती है। तो इसीलिए शहरों में रहने वाले जितने भी ड्वेलर्स हैं उनको फूड के लिए, ग्रेन के लिए मार्केट पर डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। इसी तरीके से अब हम ना Kerala एंड Ladakh इन दोनों ही डिफरेंट एरिया का डिफरेंस देखेंगे, ठीक है। लेकिन ये वाला पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, आपको वहां पर टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन मिलती रहती है। I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you. Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. Class 6 की हिस्ट्री का यह है first chapter. The chapter name is UnderstandingDiversity. And इस चैप्टर में अभी हम बात करेंगे Kerala एंड Ladakh के बारे में। इससे पहले हम ऑलरेडी दो पार्ट्स कर चुके हैं इस चैप्टर के। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर देखो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
चलिए अब शुरू करते हैं हमारा टॉपिक। हम यहाँ पर ये जानेंगे कि एक एरिया की diversity पर हिस्टोरिकल एंड ज्योग्राफिकल फैक्टर का क्या इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिलता है। हिस्टोरिकल फैक्टर्स का मतलब है हर एक एरिया, हर एक प्लेस का अपना एक अलग हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा है, ठीक है। इसके अलावा ज्योग्राफिकल फैक्टर का मतलब है क्लाइमेटिक कंडीशन। तो हम ये जानेंगे कि एरिया के diversity पर इन दोनों फैक्टर्स का क्या इन्फ्लुएंस पड़ता है। एंड हम यहाँ पर दो डिफरेंट पार्ट जो है हमारी कंट्री के, दो different places Kerala and Ladakh, इन दोनों का डिफरेंस जानेंगे। Kerala एक कोस्टल एरिया है, Ladakh एक माउंटेनियस एरिया है। अब आप एक काम करो, इंडिया का मैप उठाओ एंड एटलस पे Kerala एंड Ladakh दोनों को लोकेट करो और लोकेट करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। अब हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, हम यहाँ पर ये देखेंगे कि ये जो दोनों अलग ज्योग्राफिकल लोकेशन पर जो प्लेसेस सिचुएटेड हैं, यहाँ पर लोग किस तरीके का खाना खाते हैं, किस तरीके के कपड़े पहनते हैं एंड क्या वर्क ये फॉलो करते हैं, अपने लाइवलीहुड को अर्न करने के लिए क्या काम करते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर हम Ladakh के बारे में बात करेंगे। Ladakh एक रेगिस्तानी इलाका है माउंटेन्स में, ये जम्मू एंड कश्मीर के ईस्ट में है। यहाँ पर very little agriculture is possible here, that means कि यहाँ पर बहुत ही कम एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज पॉसिबल है, मतलब बहुत ही कम खेती बाड़ी यहाँ पर हो सकती है। इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे रीजन ये है कि यहाँ पर बारिश नहीं होती एंड Ladakh का लार्ज पार्ट हर साल स्नो से कवर रहता है, बर्फ से ढका हुआ रहता है। यहाँ पर आपको बहुत ही स्कैंटी ट्रीज देखने को मिलेंगे, बहुत ही कम पेड़ पौधे यहाँ देखने को मिलेंगे। अब ये जो आगे वाला पार्ट है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि पानी पीने के लिए Ladakh के लोगों को किस चीज पर डिपेंड रहना पड़ता है। तो जब यहाँ पर समर मंथ्स आते हैं तो इस टाइम पर जो स्नो है वो मेल्ट हो जाती है, तो ये जो मेल्टेड स्नो है इससे ये पानी को कलेक्ट करते हैं एंड उस पानी को ये पीते हैं। तो Ladakh के लोगों को पीने का पानी कलेक्ट करने के लिए समर मंथ्स पर डिपेंड रहना पड़ता है। समर मंथ्स में बर्फ पिघलती है एंड ये पानी को कलेक्ट करते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके अलावा ये जो पूरा Ladakh एंड Kerala के बारे में यहाँ पर बताया गया है ना, यहाँ से एक एक लाइन आपने अच्छे से पढ़नी है, किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब इसके अलावा अगर हम ये देखें कि यहाँ के लोग अपने लाइवलीहुड के लिए क्या करते हैं, तो Ladakh के लोग जो हैं वो शीप एंड गोट्स वगैरह को पालते हैं। इन एरियाज में जो गोट होती हैं बहुत ही स्पेशल होती हैं क्योंकि इनसे पाश्मीना वूल प्रोड्यूस होता है। अब ये वूल जो है ना, पाश्मीना वूल, ये बहुत ही प्राइसी होता है, बहुत कॉस्टली होता है। एंड इस वूल से जो पाश्मीना शॉल बनाई जाती है वो भी बहुत कॉस्टली होती है।
इसके अलावा जो Ladakh के लोग हैं वो अपनी गोट से वूल को कलेक्ट करते हैं, फिर वूल को कलेक्ट करके कश्मीर के ट्रेडर को बेचते हैं एंड कश्मीर के लोग फिर पाश्मीना शॉल को बनाते हैं। अब ये चेन आपको ध्यान रखनी है। कैसे? देखो ध्यान रखना कि Ladakh में पाश्मीना शॉल नहीं बनाई जाती, बल्कि Ladakh में क्या किया जाता है, वूल को कलेक्ट किया जाता है। फिर Ladakh के लोग इस वूल को बेच देते हैं उन ट्रेडर्स को जो कश्मीर के हैं, एंड फिर कश्मीर में इस वूल से पाश्मीना शॉल बनाए जाते हैं। ठीक है, तो ये चेन आप ध्यान रखना अच्छे से। अगर हम यहाँ के लोगों के खान पान की बात करें तो ये क्या खाते पीते हैं उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ के लोग मीट एंड मिल्क प्रोडक्ट्स खाते हैं। मिल्क प्रोडक्ट्स में जैसे कि चीज, बटर हो गया। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि Ladakh में हर फैमिली के पास गोट है, काउज हैं एंड जोज हैं, जो कि एक याक काउ होती हैं। Being a desert did not mean that Ladakh did not attract its share of traders. That means कि Ladakh भले ही एक रेगिस्तानी इलाका है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर ट्रेडर्स अट्रैक्ट नहीं हुए थे। यहाँ पर बहुत सारे ट्रेडर्स जो है वो ट्रेडिंग करते थे, क्योंकि जो Ladakh है ना, it was considered a good trade route. Ladakh को एक बहुत अच्छा ट्रेड रूट माना जाता था क्योंकि यहाँ से बहुत सारे पासिस थे। पासिस मतलब रास्ते। सो Ladakh से बहुत सारे पासिस थे एंड उन पासिस से, उन रास्तों से कैरावेंस में सामान भर के एक्सपोर्ट किया जाता था एंड सामान की ट्रेडिंग की जाती थी। एंड Ladakh के रास्तों से जहां पर सामान भिजवाया जाता था, सामान का ट्रेडिंग होता था, उस प्लेस को आज हम कहते हैं तिब्बत। ठीक है, तो इन कैरावेंस में किन चीजों को कैरी किया जाता था? टेक्सटाइल्स को, स्पाइसेस को, रॉ सिल्क को एंड कारपेट्स को। तो यूं का यूं आपको याद रखना है, ठीक है, यूं का यूं आपको याद रखना है कि किन किन चीजों को कैरी किया जाता था इन कैरावेंस में। यहां पर Ladakh का एक एरिया ऐसा दिखाया है जो कि ड्राई बैरन लैंडस्केप है। ड्राई मतलब सूखा, बैरन मतलब बिल्कुल बंजर, लैंडस्केप तो आपको पता ही है। सो ये एक लैंडस्केप की पिक्चर है। तो ये देखने में जितना खूबसूरत है, रहने में उतना ही टफ है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, Buddhism reached Tibet via Ladakh. तो क्वेश्चन आ जाएगा कि तिब्बत में बुद्धिज्म कैसे पहुंचा, आपको आंसर में लिखना है वाया Ladakh. एंड नेक्स्ट, इससे भी इंपॉर्टेंट है, तो Ladakh जो है इसे हम लिटिल तिब्बत कहते हैं। एग्जामिनर पूछ लेगा कि लिटिल तिब्बत किसे कहा जाता है, चार प्लेसेस आपके सामने दे देगा, आपको टिक करना है Ladakh पर। Ladakh को हम लिटिल तिब्बत कहते हैं। Ladakh में आज से कुछ 400 साल पहले इस्लाम धर्म का introduction हुआ था, लेकिन आज के टाइम पर अगर आप देखोगे ना, बहुत ही सिग्निफिकेंट मात्रा में आपको मुस्लिम पॉपुलेशन देखने को मिलेगी Ladakh में। Ladakh का अपना एक ओरल ट्रेडिशन है, दैट मीन्स कि ये सॉन्ग्स गाते हैं, पोएम्स गाते हैं, पोएम्स को रिसाइट करते हैं बेसिकली। इसके अलावा यहाँ से ये जो है ना लास्ट लाइन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना कि तिब्बत का ना एक नेशनल एपिक है, ठीक है, तिब्बत का एक नेशनल एपिक है केसर सागा। ध्यान रखना ये तिब्बत का नेशनल एपिक है, ना कि Ladakh का। तिब्बत का जो नेशनल एपिक है केसर सागा, ये Ladakh में बहुत फेमस है, बहुत प्रचलित है। एंड इस केसर सागा पर मुस्लिम एंड, एंड बुद्धिस्ट दोनों ही धर्म के लोग इस पर परफॉर्मेंस देते हैं एंड इसको मिलकर गाते भी हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना। अब बात करते हैं Kerala के बारे में। हमने Ladakh के बारे में जान लिया, अब हम Kerala के बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले यहां पर देखो कि किस तरीके से पाश्मीना शॉल को बनाया जाता है एंड कौन बनाते हैं। मैंने आपको बताया था, अ, Ladakh के लोग बनाते हैं पाश्मीना शॉल या फिर कश्मीर के लोग बनाते हैं। चलिए आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। Kerala is a state in south west corner of India. India के साउथ वेस्ट कॉर्नर में Kerala सिचुएटेड है। It is surrounded by the sea on one side and hills on the other. Kerala is surrounded by the sea on one side, that means कि Kerala के एक तरफ अगर आप देखोगे तो समुद्री इलाका है, दूसरी तरफ आप देखोगे तो पहाड़ी इलाका है। तो जो ये हिली एरिया है यहाँ पर नंबर ऑफ स्पाइसेस ग्रो होती हैं। अब कौन-कौन सी स्पाइसेस ग्रो होती हैं, ये क्वेश्चन ऑलरेडी आया हुआ है, आपको स्पाइसेस के नाम याद रखने हैं। पेपर दैट मीन्स काली मिर्च, क्लोव्स दैट मीन्स लौंग। इसके अलावा कार्डेमम्स की बात करें तो इसे हम इलायची कहते हैं। तो pepper, cloves, cardamom, P C C, pepper, clove, cardamom, ये जो है यहाँ पर इन हिल्स में ग्रो होती हैं। एंड इन्हीं स्पाइसेस की वजह से यहाँ पर बहुत सारे ट्रेडर्स आए थे। Kerala में ना सबसे पहले जूइश एंड अरब ट्रेडर्स आए थे ट्रेडिंग करने के लिए।
इसके अलावा सेंट थॉमस, ये कौन थे? ये थे apostle of Christ. And Saint Thomas भी Kerala आए थे, कुछ लगभग आए थे ये 2000 साल पहले। एंड ध्यान करो 2000 साल पहले क्या, इस चीज को आपने जीसस क्राइस्ट से रिलेट करना अब आपको याद रहेगा। तो ऐसा कहा जाता है कि जो सेंट थॉमस थे, जिनको हम अपोस्टल ऑफ क्राइस्ट के नाम से, इस टाइटल से भी जानते हैं, तो जो ये सेंट थॉमस थे, ये जब यहाँ 2000 साल पहले इंडिया आए तो ऐसा कहा जाता है ये इंडिया में अपने साथ क्रिश्चियनिटी लेकर आए थे, ठीक है। इसके अलावा काफी सारे अरब ट्रेडर्स Kerala आए एंड यहाँ पर सेटल डाउन हुए। इसके अलावा अब, अ, इब्न बतूता यहाँ पर आए थे। इब्न बतूता जब यहाँ आए तो उन्होंने क्या करा, यहाँ पर आकर अपना ट्रैवलॉग लिखा। तो इब्न बतूता कुछ आए थे लगभग 700 साल पहले। तो इब्न बतूता ने Kerala में जो ट्रैवलिंग की उसका एक ट्रैवलॉग लिखा था। ट्रैवलॉग में इन्होंने अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताया एंड जो इन्होंने Kerala शहर में देखा उसके बारे में इन्होंने अपने ट्रैवलॉग में लिखा। तो इब्न बतूता के इस ट्रैवलॉग से हमें ये पता चलता है कि Kerala में ना जो मुस्लिम कम्युनिटी थी इनको ना हाईली रिस्पेक्टेड कम्युनिटी माना जाता था, ठीक है। मुस्लिम कम्युनिटी जो थी ये हाईली रिस्पेक्टेड कम्युनिटी थी Kerala में। इसके अलावा पोर्टुगीज को भी रास्ता मिल गया था इंडिया आने का। कैसे? आप सभी को पता है वास्को डी गामा जो कि खुद एक पोर्टुगीज थे, तो वास्को डी गामा जो है वो यहाँ इंडिया आए एंड इन्होंने जो सी रूट निकाला उस सी रूट के थ्रू हर पोर्टुगीज को रास्ता मिला इंडिया आने का, ठीक है। तो सी रूट किसने डिस्कवर किया था? वास्को डी गामा ने किया था। सो वास्को डी गामा ने जब सी रूट डिस्कवर कर लिया तो बहुत सारे यूरोपियंस थे जो यहाँ पर आए थे, और आप सभी को पता है फिर जो आप एट्थ क्लास में जाकर पढ़ोगे कि भाई ब्रिटिशर्स आए यहाँ पर, फ्रेंच ट्रेडर यहाँ पर आए, पोर्टुगीज ट्रेडर्स यहाँ पर आए थे। सो कहने का मतलब है लोग यहाँ पर आए, हमारे इंडिया ना सोने की चिड़िया था, तो ये जो सोने की चिड़िया थी ना बेसिकली इसने सभी को अट्रैक्ट किया, लेकिन ऑल एंड ऑल सब लूट के ले गए, और तो क्या ही कहें, है ना। चलिए अब आगे बात करते हैं। Because of all these various historical influences, people in Kerala practice different religion. तो अब आप देखो Kerala में अलग-अलग ट्रेडर आए, अलग-अलग कंट्री से लोग आए, तो इसीलिए हमें Kerala में ये देखने को मिलता है कि अलग-अलग धर्म के लोग जो हैं यहाँ पर रहने लगे थे, जैसे कि जुदाइज्म, इसके अलावा इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, तो अलग-अलग रिलीजन के लोग यहाँ पर रहने लगे थे।
अब इस पैराग्राफ में हम Kerala के सी एरिया की बात करेंगे। तो सी एरिया में जो मछुआरे होते हैं वो मछलियां पकड़ते हैं। तो Kerala के भी इस सी एरिया में जो मछुआरे हैं वो मछली पकड़ने के लिए जिन फिशिंग नेट्स का यूज करते हैं वो फिशिंग नेट्स बिल्कुल सेम चाइनीज फिशिंग नेट्स की तरह दिखती हैं। एंड इन फिशिंग नेट्स को Kerala में चीना वाला कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसके अलावा Kerala में जो बर्तन फ्राई करने के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे फ्राई वगैरह कोई तलने वगैरह के लिए यूज किए जाते हैं बर्तन, उनको कहा जाता था चीना चट्टी, ठीक है। क्या कहा जाता था? चीना चट्टी। तो क्वेश्चन आ जाएगा, या तो ये पूछ लेगा एग्जामिनर कि चीना वाला क्या है या फिशिंग नेट को क्या कहा जाता है। एंड आप देखना कि आपको चीना चट्टी एंड चीना वाला दोनों ही ऑप्शन देखने को मिलेंगे, और ये ऑप्शन इसलिए मिलेंगे ताकि एग्जामिनर को पता है कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसको ध्यान रखना। चीना चट्टी क्या है? चीना चट्टी is used for utensils and वो बर्तन जिनमें फ्राई किया जाता था, एंड चीना वाला यूज्ड फॉर फिशिंग नेट्स, ठीक है। इसके अलावा ये माना जाता है कि दोनों ही वर्ड में, जैसे चीना वाला, चीना चट्टी, दोनों ही वर्ड में चीन जो वर्ड है ये चाइना से आया होगा। सो हम कह सकते हैं कि Kerala से ट्रेडिंग होती होगी चाइना में, तो यहाँ से जो है स्पाइसेस वगैरह भिजवाई जाती होंगी चाइना में। इसके अलावा अगर Kerala के क्लाइमेट एंड लैंड की बात करें तो यहाँ की लैंड बहुत फर्टाइल है, क्लाइमेट बहुत ही सूटेबल है फॉर ग्रोइंग द राइस। चावल यहाँ पर मेजॉरिटी में ग्रो किए जाते हैं, यहाँ के लोग चावल खाते हैं, इनका स्टेपल फूड है। इसके अलावा फिश एंड वेजिटेबल्स भी खाते हैं। Kerala में ओनम एक फेस्टिवल, एक त्योहार है जो सेलिब्रेट किया जाता है। अच्छा, एक चीज ध्यान रखना, यहाँ से, अ, श्योर शॉट एक क्वेश्चन आता ही आता है कि कौन से प्लेस में कौन सा फेस्टिवल जो है, अ, सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा एक क्वेश्चन डांस का भी बनता है, ठीक है, तो ये भी पूछ लिया जाता है। ध्यान रखना कि कौन से प्लेस का कौन सा फोक डांस है, नाम याद रखना सबका। अब ओनम फेस्टिवल में क्या होती है? बोट रेस होती है, तो बोट रेस का ही यहाँ पर एक आपके सामने पिक्चर दिखाया है। अगर हम Kerala Ladakh दोनों एरिया की बात करें तो दोनों एरिया में हमें डिफरेंट ज्योग्राफिकल फीचर्स देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो दोनों ही एरिया में हमें सिमिलर कल्चरल इन्फ्लुएंस देखने को मिलते हैं। कैसे? क्योंकि दोनों ही एरिया में हम ये देखते हैं कि चाइनीज एंड अरब ट्रेडर्स आए एंड इनका चाइनीज का अरब ट्रेडर्स का अच्छा खासा इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिलता है। So it was the geography of Kerala which allowed for the cultivation of spices. Kerala का जो ज्योग्राफिकल एरिया है या जो क्लाइमेटिक यहाँ की कंडीशन है वो स्पाइसेस के लिए बिल्कुल सूटेबल है, राइस के लिए बिल्कुल सूटेबल है।
The special geographical location of Ladakh and its wool that drew traders to these regions. इसके अलावा Ladakh में वूल मिलती हैं। सो, कहने का मतलब है कि जो ट्रेडर्स हैं, चाइनीज ट्रेडर्स, अरब ट्रेडर्स, ये Kerala एंड Ladakh की तरफ इसलिए अट्रैक्टेड हुए थे, Kerala में स्पाइसेस एंड Ladakh में वूल मिलती हैं। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी है, history and geography are often tied in culture life of a region. एक रीजन के, एक एरिया के कल्चरल लाइफ को बांध के रखती हैं, ठीक है। The influence of diverse culture is not merely a thing of past. कि सिर्फ पास्ट में ही डाइवर्स कल्चर का इन्फ्लुएंस हमें देखने को नहीं मिलता, बल्कि प्रेजेंट डे की बात करें तो डाइवर्स कल्चर का जो इन्फ्लुएंस है वो हमें आज भी देखने को मिलता है। आज भी लोग एक जगह से दूसरी जगह काम के सर्च में या और बहुत सारे रीजंस की वजह से एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। एंड हर लोग जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, नए प्लेस में सेटलमेंट करते हैं, वो अपने साथ अपना कल्चरल ट्रेडिशन भी लेकर जाते हैं। एंड जिन प्लेसेस में, जिन नए जगहों पर जाकर वो रहने लगते हैं, वहाँ पर धीरे-धीरे वो उन चीज़ों को, उन आदतों को या उन एरिया के कल्चर को भी अपनाने लगते हैं। तो इसीलिए हमें कल्चर का एक मिक्सचर देखने को मिलता है। सिमिलरली हम अपने नेबरहुड में अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों के साथ रहते हैं, अलग बैकग्राउंड के लोगों के साथ रहते हैं, फिर भी हमें ये देखने को मिलता है कि हम लोग बहुत ही पीस एंड हार्मनी के साथ रहते हैं, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं। इसके अलावा hear stories about each others life, एक दूसरे की जिंदगी के बारे में कहानियां सुनते हैं, बातें सुनते हैं, एक दूसरे के कस्टम, एक दूसरे के ट्रेडिशंस को हम शेयर करते हैं। तो इससे होता क्या है? इससे होता ये है कि हमारे देश में जो ये diversity है ना, ये हम लोगों की जिंदगी में एक एनरिचमेंट प्रोवाइड करती है। हमें एक दूसरे के कल्चर, कस्टम, ट्रेडिशंस के बारे में पता चलता है, ठीक है। तो यही एक खूबसूरती है diversity की। अब जो नेक्स्ट पार्ट है Unity in Diversity, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे एंड इस चैप्टर को फिर हम फोर्थ पार्ट में बिल्कुल कंप्लीट कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye. आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you so much. Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning With Pace. हम लोग Class 6 Civics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं। The chapter name is UnderstandingDiversity and इस चैप्टर का ये हम लास्ट पार्ट अभी करेंगे and the topic name is Unity in Diversity. तो इंडिया की अगर हम diversity की बात करें, it has always been recognised as a source of its strength. तो इंडिया की जो diversity है इसको हम एक स्ट्रेंथ का सोर्स मानते हैं। इसका एक आगे एग्जाम्पल भी दिया गया है, जैसे कि अगर हम उस टाइम पीरियड की बात करें जब ब्रिटिशर्स हम पर रूल कर रहे थे, तो ब्रिटिशर्स को अपोज करने के लिए सभी लोग एक साथ मिलकर सामने आए एंड सबने ब्रिटिशर्स को अपोज किया था। तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट विमेन, मैन जो अलग-अलग culture and different religious and regional background से थे, सब साथ में मिलकर सामने आए एंड ब्रिटिशर्स को अपोज किया। इसके अलावा जितने भी फ्रीडम मूवमेंट यहाँ चलाए गए, तो इन सभी फ्रीडम मूवमेंट में हजारों की संख्या में जो लोग थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था एंड ये सभी लोग एक दूसरे से अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, लेकिन फिर भी सब लोगों ने साथ में मिलकर काम किया ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, साथ में मिलकर सबने ब्रिटिशर्स को अपोज किया था। इसके अलावा जो भी एक्शंस लिए जाते थे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट वो भी साथ में मिलकर डिसाइड किए गए। इसके अलावा जो भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट बोलता था ब्रिटिशर्स उनको उठाकर जेल में डालते थे। तो जब सब लोग मिलकर ब्रिटिशर्स को अपोज कर रहे थे तो इन सभी को जो है जेल में डाल दिया गया था। तो इतनी diversity होने के बावजूद भी सब लोगों ने साथ में मिलकर ब्रिटिशर्स को अपोज किया था एंड साथ में मिलकर जेल भी गए थे। इसके अलावा सभी लोग जो हैं जिन्होंने मूवमेंट में, फ्रीडम मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, ब्रिटिशर्स को अपोज करने के लिए तरह-तरह के डिफरेंट वेज भी निकाल रहे थे। अगर हम ब्रिटिशर्स की बात करें तो ब्रिटिशर्स यहाँ पर जो है अपना रूल कंटिन्यू करना चाहते थे, बट विद अ प्लान। इन्होंने एक पॉलिसी बनाई, इन्होंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पर एक डिवाइड वाली पॉलिसी जो है वो खेली जाए। तो इनको ना ये पता था कि हमारा भारत जो है ना वो अलग-अलग ग्रुप में बटा है, कास्ट के बेसिस पर, वर्ण के बेसिस पर। तो जब ब्रिटिशर्स को ये बात पता चली तो उनको लगा कि क्यों ना यहाँ पर डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी खेली जाए। डिवाइड एंड रूल का मतलब ये है कि इन लोगों के बीच में हम, अम, जो है मन मुटाव कराते रहेंगे एंड हम लोग जो है इंडिया पर रूल करते रहेंगे। ठीक है, तो कौन रूल करते रहेंगे? ब्रिटिशर्स यहाँ पर रूल करते रहेंगे, लेकिन जो लोग हैं उनके बीच में डिफरेंसेस होते रहेंगे, मन मुटाव होते रहेंगे। ऐसा इनका मानना था ब्रिटिशर्स का एंड ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी अपनाई थी। लेकिन ये पॉलिसी जो है इनकी फेल हो गई थी, क्योंकि भले ही लोग एक दूसरे से अलग हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, लेकिन जब ब्रिटिशर्स की बात आई तो सबने साथ में मिलकर यूनाइट किया एंड साथ में मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आवाज उठाई। अब यहाँ पर नीचे ना ये एक सॉन्ग दिया हुआ है, ठीक है, एक बार ये सॉन्ग पढ़ लेना।
तो ये जो सॉन्ग है ना, ये पता है कब गाया गया था? जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था अमृतसर में, तब उसके बाद ये सॉन्ग गाया गया था। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो जलियांवाला बाग मैसेकर कहाँ हुआ? अमृतसर में हुआ। तो उस टाइम पर हुआ ये था कि हमारे यहाँ से अलग-अलग लोग जो हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करने वाले लोग, अ, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करने के लिए जलियांवाला बाग पहुँचे थे। एंड इस मूवमेंट में मैन भी थे, विमेन भी थी, हिंदूज भी थे, इसके अलावा Sikh, Muslim, rich and poor people भी थे। एंड सभी लोगों ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जलियांवाला बाग में जो है प्रोटेस्ट किया था। एंड सभी लोग अनआर्म्ड थे। अनआर्म्ड का मतलब है जब ये प्रोटेस्ट करने गए तो इनके पास किसी भी तरीके के आर्म नहीं थे, कोई भी वेपन्स नहीं थे। ये पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे अगेंस्ट ब्रिटिशर्स। बट इस टाइम पर हुआ ये कि ब्रिटिशर्स, जैसा कि वो चाहते थे कि कोई इनके अगेंस्ट ना बोले, तो इस टाइम पर जब ब्रिटिशर्स ने ये देखा कि बहुत सारे लोग इनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ब्रिटिश जनरल ने अपनी आर्मी को कहा कि ओपन फायर कर दीजिए। तो ओपन फायर में यहाँ पर हजारों की संख्या में लोग मारे गए। एंड हमारे लोग इसलिए इतनी संख्या में मारे गए क्योंकि लोग अनआर्म्ड थे, क्योंकि पीसफुल तरीके से वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। एंड फिर बाद में ये सॉन्ग कंपोज किया गया एंड ये सॉन्ग जो है उन लोगों की मेमोरी में गाया गया जो लोग, मतलब वो ब्रेव पीपल जो जलियांवाला बाग में बैठकर पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो उनकी मेमोरी में ये जो सॉन्ग है ये कंपोज किया गया था। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। Songs and symbols that emerged during the freedom struggle serves as a constant reminder of our country's rich tradition of respect for diversity. देखो, जितने भी सॉन्ग एंड सिंबल्स का यूज किया गया ड्यूरिंग फ्रीडम स्ट्रगल, क्योंकि फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पर तरह-तरह के सॉन्ग गाए गए, ठीक है, इसके अलावा तरह-तरह के सिंबल्स यूज किए गए, ओके, तो ये जो सॉन्ग एंड सिंबल है ये हमारे देश की, अ, जो diversity है ना उसकी तरफ एक रिस्पेक्ट शो करते हैं। क्यों? क्योंकि इन सॉन्ग में, इन सिंबल्स में हर एक cultural, regional and religion background का ध्यान रखा गया था। एंड क्या आपको पता है कि इंडियन फ्लैग की एक स्टोरी है? स्टोरी ये है कि इंडियन फ्लैग को एज अ सिंबल यूज किया जाता था to protest against the British by people everywhere. तो क्या होता था कि जहां जहां ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना होता था वहां पर ये तिरंगा लहराया जाता था एज अ सिंबल, ये दिखाने के लिए कि हम ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है।
जवाहरलाल नेहरू ने बुक लिखी जिसका नाम है the discovery of India. Direct question बनता है एंड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने ये बुक लिखी थी। जवाहरलाल नेहरू कौन थे? ये इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। तो इन्होंने ये बुक लिखी and Nehru says that Indian unity is not something imposed. ये कहते हैं अपनी इस बुक में कि जो इंडिया में ये आप यूनिटी देख रहे हो, इस Diversity के बीच में, जो लोगों के बीच में ये यूनिटी, that means ये जो एकता देख रहे हो ना लोगों के बीच में, ये एकता बाहर से इम्पोज नहीं है, ये यूनिटी लोगों के दिल से आई है। It was something deeper and within its fold. तो यहाँ पर ये कहते हैं कि ये यूनिटी Diversity में जो है लोगों के दिल से आई है, ना कि कहीं बाहर से ये इम्पोज है। इसके अलावा इन्होंने ये कहा कि यहाँ पर अलग-अलग कस्टम एंड रिलीजन को प्रैक्टिस करने वाले लोग रहते हैं, लेकिन ये लोग एक दूसरे की तरफ एक वाइडेस्ट टॉलरेंस दिखाते हैं एंड एक दूसरे के धर्म की, एक दूसरे के कल्चर की रिस्पेक्ट करते हैं, उसको एक्नॉलेज करते हैं, इसके अलावा उसे एनकरेज भी करते हैं। एंड ये जो टर्म है ना Unity in Diversity, ये टर्म नेहरू जी ने ही कॉइन की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और आ गया। देखो इसी तरीके से एग्जामिनर जो है ना छोटी-छोटी लाइनों से क्वेश्चन उठाता है, इसलिए कहते हैं कि एनसीईआरटी जो है ना वो नोट्स से मत पढ़ना कभी भी, हमेशा लाइन टू लाइन इसको पढ़ो। हर एक लाइन हमें कुछ सिखाती है एंड हर एक लाइन से कहीं ना कहीं से क्वेश्चन तो बनता ही बनता है, ठीक है। तो ये जो Unity in Diversity है ये टर्म नेहरू जी ने कॉइन की थी। इंडिया का नेशनल एंथम किसने कंपोज किया? क्वेश्चन आ सकता है। ये कंपोज किया था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। एंड जो ये नेशनल एंथम है हमारा, ये भी एक एक्सप्रेशन है to show the unity of India. मतलब नेशनल एंथम में भी आप देखोगे तो यूनिटी दिखाई है इस Diversity की, हमारे भारत की एकता दिखाई है। देखो नेशनल एंथम एक बार देखो तो उसमें जब आप लाइन देखोगे तो लाइन है पंजाब सिंध गुजरात मराठा। तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हो कि अलग-अलग प्लेसेस के नाम दिए गए हैं, इनफैक्ट अलग-अलग धर्म के बारे में बताया हुआ है। तो कहीं ना कहीं आप ये देखते हो कि नेशनल एंथम जो है ना वो हमारे देश की, इंडिया की, प्यारे से भारत की यूनिटी को शो करता है। In what ways does the national anthem describe this unity? तो जैसा कि मैंने बताया कि इसके आप लिरिक्स देखोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से यूनिटी को शो किया गया है। अच्छा, इसको पहली बार कब गाया गया था? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, हालाँकि इसको एनसीईआरटी में बताया नहीं हुआ है तो, लेकिन फिर भी इस चीज के बारे में आपको, आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो 27 दिसंबर 1911 को इसको कैलकाटा में गाया गया था, ठीक है।
अब चलिए, हमारा जो ये फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट हो गया। अब हम सेकंड चैप्टर पर मिलते हैं। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you so much for watching this video. Bye bye.